Hello guys, welcome to our YouTube channel agriculture and GK. मेरा नाम नेहा है और आज मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगी Tomato के बारे में, जिसे हिंदी में टमाटर करते हैं, टमाटर कहते हैं। ठीक है, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अगर आप हमारा पेड कोर्स ख़रीदना चाहते हैं तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करें। चलिए तो शुरू करते हैं। हमारा Tomato क्रॉप जो है ये हमारा सोलेनेसी फैमिली से बिलोंग करता है। ठीक है, ये हमारी क्रॉप जो है सोलेनेसी फैमिली से बिलोंग करती है। ठीक है, इसका इसमें जो क्रोमोसोम नंबर होते हैं ये होते हैं हमारे क्रोमोसोम नंबर होते हैं ट्वेंटी फोर। ठीक है, क्रोमोसोम नंबर होते हैं ट्वेंटी फोर। ओरिजिन हमारा Tomato का कहाँ है? साउथ अमेरिका और या फिर पेरू। तो ये हम ध्यान रखेंगे, साउथ अमेरिका भी हो सकता है ऑप्शन में हमारे और पेरू भी हो सकता है। अगला, अगला पॉइंट है tomato is universally treated as, as protective food. ये एक प्रोटेक्टिव फूड की तरह इसको ट्रीट किया जाता है। ठीक है, तो इसे हम ध्यान रखेंगे इस पॉइंट को। और ये क्या है कि वर्ल्ड में इससे ज़्यादा प्रोसेस्ड चीज़ किसी और फसल से या किसी और क्रॉप से नहीं बनती है, वेजिटेबल से नहीं बनती है। ठीक है, और इसका हमें पता है कि पास पेस्ट बनता है, प्यूरी बनता है, केचप बनता है, सॉस बनता है। ठीक है, सॉस बनता है। तो ये सब सारी चीज़ें हमारी Tomato के प्रोडक्ट्स हैं, प्रोसेस्ड प्रोडक्ट हैं। ठीक है, इसे हम पुअर्स मैन एप्पल भी बोलते हैं, इसे हम पुअर्स मैन एप्पल भी बोलते हैं। ठीक है, तो पुअर्स मैन एप्पल भी इसे बोलते हैं। ये रहा हमारा third point, poors man apples भी बोलते हैं, ऑरेंज बोलते हैं, एक्चुअली सॉरी ऑरेंज बोलते हैं। ठीक है, पुअर्स मैन ऑरेंज, ये हो गया। अब क्या बोल रहा है, अगला पॉइंट है हमारा tomato seed content twenty four percent oil. जो टमाटर के बीज होते हैं, यहाँ पे टमाटर के बीज की बात कर रहा है ये, टमाटर का जो बीज होता है वो चौबीस परसेंट तेल उसमें मात्रा रहती है, तेल की मात्रा रहती है। ठीक है, अब है हमारा अगला पॉइंट Tomato पिगमेंट। Tomato में कौन-कौन से पिगमेंट कब कब कौन से स्टेज पे होते हैं ये हम देखेंगे। तो रेड कलर हमें सभी पता है कि लाइकोपीन की वजह से होता है।
दूसरा कलर होता है येलो कलर, जो कि कैरोटेनॉइड पिगमेंट की वजह से होता है। और तीसरा होता है टैगरीन कलर, ठीक है, ये होता है प्रोलाइकोपीन, मतलब लाइकोपीन के आने से पहले की स्टेज जो होती है वो टैगरीन स्टेज होती है और वो टैगरीन कलर होता है जो कि प्रो प्रोलाइकोपीन पिगमेंट की वजह से होता है, ठीक है। हम हम देखेंगे कि सोइंग टाइम कब है, तो सोइंग टाइम हमारा होता है मेनली मई टू जून और नवंबर टू दिसंबर, ये हमारी मेन सोइंग टाइम हो गई, ठीक है। आगे चलेंगे, इसमें ऑप्शन है, इसमें दे रहा है कि हमारा कि एक सेकेंड कि वेल ड्रेन्ड सॉइल जो है, हमारी सॉइल कैसी होनी चाहिए, सॉइल हमारी होनी चाहिए लोमी सॉइल और ऑर्गेनिक मैटर उसमें ज़्यादा होना चाहिए और पीएच उसका जो है six point seven, six point five से लेके सेवन पॉइंट फाइव तक होगा, ठीक है। तो पीएच हम इसका ध्यान रखेंगे, तो पीएच हो जाएगा हमारा सिक्स पॉइंट फाइव से लेके सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है। ऑर्गेनिक मैटर जाना ज़्यादा होना चाहिए और हमारी लोमी सॉइल होनी चाहिए, ठीक है। अगला है हमारा lycopene as a natural carotenoid. ये हमारा जो कैरोटेनॉइड है ये हमारा नेचुरल होता है, ये हमें सभी पता है। और इसमें जो है एंटी कैंसरस प्रॉपर्टी होती है, मतलब ये कैंसर एंटी कैंसरस मतलब कैंसर के अपोजिट जैसी प्रॉपर्टी रखता है, ठीक है। इसको खाने से कैंसर जैसी बीमारियाँ नहीं हो सकती, ये होता है हमारा एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज़ की। और मोस्ट पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट, एंटीऑक्सीडेंट क्या होता है? और एंटीऑक्सीडेंट मतलब कि जो प्रोसेस ऑक्सीडेशन की एक्टिविटी को कम करती हैं, ठीक है। एंटीऑक्सीडेंट वो होता है जो ऑक्सीडेशन की प्रोसेस को कम करता है, ठीक है। तो हमारी बॉडी में बहुत सारे ऑक्सीडेशन प्रोसेसेस होते रहते हैं जो हमारी सेल्स को नुकसान पहुंचाते हैं, सेल्स को डैमेज करते हैं, ठीक है, डैमेज करते हैं सेल को हमारे। तो ये हमारे सेल को जब डैमेज करेंगे तो हम हमारा जो प्रोसेस है, जो हमारा सेल डिवीज़न का प्रोसेस है वो डिस्टर्ब होगा। तो ये हमारा बहुत ही जो लाइकोपीन है ये हमारा पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है, ठीक है। अगला है हमारा optimum temperature for pollination is twenty one degree Celsius. ये बोल रहा है कि पॉलिनेशन के लिए, परागण के लिए सबसे अच्छा टेम्परेचर है वो इक्कीस डिग्री है, ठीक है। बोल रहा है कि normal tomato varieties is varieties is T S S range four to six percent. T S S range क्या होता है? तो ये होता है टोटल सॉल्युबल सॉलिड। ये हमारा मेज़र होता है ब्रिक्स पे, ये ब्रिक्स हमारा इसको मेज़र करता है, ठीक है, ये ब्रिक्स होगा, ठीक है, ये ब्रिक्स पे मेज़र किया जाता है। तो ये हमारा बोल रहा है कि जो रेंज होगी इसकी, ये होती है रेंज हमारी फोर टू सिक्स परसेंट, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसे हम। अगला क्वेश्चन, अगला हमारा जो पॉइंट है, अगला पॉइंट है fruit aroma is due to presence of sulphonium. ये बोल रहा है कि एक सल्फोनियम उसमें कंपाउंड होता है जिसकी वजह से ये सल्फोनियम और एक जो फ्रेगनेंस आती है हमारी पके हुए टमाटर की, वो होती है सल्फोनियम की वजह से, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। जो एसिड पाया जाता है, एसिड जो प्रेजेंट होता है, जो एसिड प्रेजेंट होता है इसमें, वो एसिड हमारा होता है साइट्रिक एसिड, ठीक है, ये हम ध्यान रखेंगे। सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप होती है तो साइट्रिक एसिड इसमें प्रेजेंट होता है और ये सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप होती है, ठीक है। डे न्यूट्रल प्लांट होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, डे न्यूट्रल प्लांट्स है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये डे न्यूट्रल प्लांट ये पूछता है, ठीक है, ये डे न्यूट्रल प्लांट्स होते हैं। इसमें जो इनफ्लोरेसेंस होते हैं वो होते हैं साइमोस। साइमोस क्या होते हैं, ये, ठीक है, ये जिसका कि जितनी भी एक्सिलरी बर्ड्स या जितनी भी साइड्स होती जाएंगी, जितनी भी ब्रांचेस, उस ब्रांचेस की अलग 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 स्मॉल स्मॉल ब्रांचेस निकलेंगे, ठीक है। और यही डिसाइड करती हैं हमारे कितने फ्रूट सेटिंग होंगे, ठीक है। तो ये हो गई हमारे इन्फ्लोरेसेंस जो है साइमोज की, ठीक है। और जो फ्रूट टाइप है, जो फ्रूट टाइप है वो बेरी है, ठीक है, बेरी, जो कि जिसका हम फिगर आगे देखेंगे। आगे चलते हैं। अब अगला है tomato, cultivated tomato is divided into two types. दो तरीके से हम टोमेटो को डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो एक हो जाएगा हमारा डिटर्मिनेंट्स टाइप, ठीक है, और दूसरा होता है इनडिटर्मिनेट्स टाइप। डिटर्मिनेंट्स टाइप क्या मतलब होता है कि इसमें जो फ्लावरिंग होंगे वो हमारे हर स्टेज पे होंगे, यहाँ पे भी होंगे, यहाँ पे भी होंगे, शुरू से लास्ट तक हर तरफ जो है हमारी फ्रूट सेटिंग होंगी, फ्लावर होंगी, पॉलिनेशन होगा, ये हमारे पूरे प्लांट में, ठीक है। ऐसा नहीं है कि केवल एकदम ऊपरी भाग में होगा, केवल ये पूरे पूरे प्लांट में होंगे।
ठीक है, तो हम बात करेंगे, एक सेकेंड, ठीक है, तो ये जैसे अब डिटर्मिनेंट का टाइप की बात करेंगे तो ये हमारा टॉप पोर्शन पे जो फ्रूट लगेंगे और इनकी आगे कोई ग्रोथ नहीं होगी, तो ये हमारी डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट्स मतलब हो जाएगा कि कंट्रोल वे में जो इसकी फ्रूट प्रोडक्शन होगी, फ्रूट सेटिंग होगी, ठीक है। तो ये हो गए हमारे इनडिटर्मिनेंट्स और डिटर्मिनेंट्स टाइप के। जो हमारा टोमेटो है ये हमारा एक क्लाइमेट्रिक फ्रूट है। क्लाइमेट्रिक फ्रूट का मतलब है तो वैसे ये वेजिटेबल, बट फ्रूट इसलिए इसे कह रहे हैं क्योंकि ये पक के, पकने के बाद ये पकता है, ठीक है, मतलब कि हार्वेस्टिंग के बाद ये पकता है, ठीक है। एक प्रॉपर स्टेज पे जब हम इसे तोड़ लेंगे तो ये हमारा फ्रूट पकेगा, ठीक है। तो राइपनिंग प्रॉपर्टी जो भी फ्रूट दिखाते हैं आफ्टर the harvesting, तो उसे हम क्लाइमेट्रिक फ्रूट बोलते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है cherry tomato is preferred for export in European country. European country cherry जो टोमेटो है वो एक्सपोर्ट करते हैं, लेते हैं, ठीक है, अपनी तरफ। Optimum storage temperature for ripe fruit, इसमें बोल रहा है कि राइप फ्रूट जो होते हैं, जो पके हुए टोमेटो होते हैं, वो हमारे 7.2 से 10 डिग्री सेल्सियस तक होते हैं। और रिलेटिव ह्यूमिडिटी हमारी इनको हमेशा चाहिए होती है 85 से लेके 90 तक, या फिर 95 कह सकते हैं हम इसको, ठीक है। अगर हम बात करेंगे कि एकदम पका हुआ है तो उसको हम रखेंगे 4 से 5 डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। अगर हमारा बहुत राइप है, ठीक है, एकदम, हम्म, प्लांट से ही एकदम राइप आया है, तो इसे हम फाइव से फोर से फाइव डिग्री सेल्सियस पे रखेंगे, ठीक है। अगर हम इसे मैच्योर स्टेज पे तोड़ते हैं, मैच्योर स्टेज पे ही, ठीक है, तो हम इस वाले को, ये हम मैच्योर स्टेज की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी सबकी सेम रहेगी, बट मैच्योर स्टेज पे हम यहाँ पे बात करेंगे, थोड़ा सा टेम्परेचर का अंतर रहेगा। अब बोल रहा है best method for seed extraction is alkaline treatment. Alkaline treatment actually seed extraction क्या होता है? सीड एक्सट्रैक्शन एक इसमें तीन तरीके से होते हैं। जो टोमेटो में सीड एक्सट्रैक्शन होते हैं थ्री टाइप से होते हैं, ठीक है, तीन तरीके से होते हैं। तो पहला हमारा हो जाता है, पहला तो हमारा हो जाएगा बाय फर्मेंटेशन, बाय फर, फर्मेंटेशन, ठीक है। इसमें क्या होगा कि सीड को हम भिगा करके फर्मेंट होने के लिए बारह से बहत्तर घंटे तक के लिए रख देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद इसको हम जब इसका स्लिमी लेयर जो है, स्लाइमी लेयर जो होता है वो हट जाएगा, ठीक है, फिर उसके बाद हम इसको पानी से धुल के हटा देंगे सबको। दूसरा प्रोसेस हमारा होता है अल्कलाइन ट्रीटमेंट और अल्कली ट्रीटमेंट, अल्कली ट्रीटमेंट, ठीक है, अल्कली ट्रीटमेंट। अल्कली ट्रीटमेंट में क्या होगा हमारा, अल्कली ट्रीटमेंट में कि हम लेंगे टेन परसेंट वॉशिंग सोडा, ठीक है, उसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम सीड को डाल के लगभग चौबीस घंटे के लिए, चौबीस घंटे के लिए रख देंगे, ठीक है, चौबीस घंटे के लिए यहाँ पे हम सीड को रख देंगे, ठीक है। चौबीस घंटे इसलिए रखते हैं ताकि उसमें फर्मेंटेशन हो और फर्मेंटेशन के बाद जो है हम उसमें से जो है सीड और स्लाइमी लेयर को अलग करके रखें और फिर उसके बाद पानी से धुल के हम उसे सीड को सुखा करके अगले प्रोसेस के लिए या फिर अगले सीड जो है हम अपने अगले क्रॉप के लिए यूज़ करेंगे, ठीक है। अगला जो मेथड होता है, अगला मेथड होता है वो एसिड ट्रीटमेंट होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड लेते हैं, ठीक है, एच सी एल, जिसमें कि क्या करते हैं पंद्रह से तीस मिनट के लिए, पंद्रह से तीस मिनट के लिए हम जो हमारा पूरा एक्सट्रैक्ट होगा, जैसे कि हम स्लाइमी लेयर प्लस उसका पल्प जो है टोमेटो का निकाल करके हम उस एसिड में डाल देंगे और ये प्रोसेस हम करेंगे लगभग पंद्रह से तीस मिनट तक, ठीक है, पंद्रह से तीस मिनट तक हम ये करेंगे और फिर उसके बाद इसको हम निकाल करके धुल करके अलग से रख के सुखा देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा एल्कली मेथड, नहीं एसिडिक मेथड हो जाएगा और एसिड मेथड हो जाएगा, ठीक है। अगर हमसे पूछता है कि सबसे ज़्यादा टाइम कौन सा लेता है मेथड, सबसे ज़्यादा टाइम कौन लेता है, तो ये हो जाता है हमारा फर्मेंटेशन मेथड। अगर पूछता है कि सबसे कम टाइमिंग क्या लेता है, कौन सा लेता है, तो कम टाइमिंग हमारा एसिड वाला लेता है, एसिड वाला, ठीक। अगर पूछता है कि सबसे अच्छा मेथड, तो सबसे अच्छा तो मेथड तो हमने डाल ही दिया पॉइंट में, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन, अगले पॉइंट की तरफ चलेंगे हम। एवरेज सीड यील्ड जो होती है वो होती है हमारी जो है पर हेक्टेयर से लगभग 100 से 120 केजी सीड हमें मिल जाती है, ठीक है, पर हेक्टेयर से, ठीक है। और हमारे जो है कि ट्रांसजेनिक वैरायटी जो होते हैं वो हमारी सेल्फ लाइफ को बढ़ाते हैं, ठीक है। अब अगला इसमें पॉइंट है कि father of toma-, father of tomato breeding, तो ये है डॉक्टर सी एम रिक, ये हमारे यूएस के साइंटिस्ट है, यूएसए के साइंटिस्ट थे, ठीक है। फादर ऑफ Tomato कौन है? ये है गौतम कालू, ठीक है। ये गौतम कालू जो है फादर ऑफ Tomato हैं, ठीक है। अपने अगले स्लाइड पे चलेंगे हम। अगला स्लाइड है हमारा मैच्योरिटी इंडेक्सेस, ठीक है। मैच्योरिटी इंडेक्सेस पे जब हम आएंगे तो हम बात करेंगे यहाँ पे कि किस किस स्टेज पे हम टमाटर को तोड़ेंगे और उसको हम रखेंगे और आगे की प्रोसेसिंग में काम लेंगे उससे, ठीक है। तो हमारा हो जाएगा सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो डिस्टेंस मार्केट के लिए, अगर जैसे दूर मार्केट के लिए हमें उसे सप्लाई करना है तो हम इसको जो है कि मैच्योर ग्रीन स्टेज पे ही तोड़ लेंगे, मैच्योर ग्रीन स्टेज पे ही तोड़ लेंगे, ठीक। तो अगर हमें किचन और होम पर्पज़ के लिए, ठीक है, घर में जैसे घर में पकाने के लिए अगर यूज़ करना है तो हम इसे पके हुए एकदम स्टेज पे भी तोड़ेंगे, ठीक है। अगर हम लोकल मार्केट पे बेचना है तो हमें इसे पिंक स्टेज पे और ब्रेकर स्टेज पे तोड़ लेंगे, ठीक है। अगर फुल एकदम पका हुआ अगर हम तोड़ते भी हैं तो इसे हम क्या करेंगे, ट्वेंटी फोर आवर्स में यूज़ कर लेंगे और कैनिंग और पिकलिंग के लिए यूज़ करते हैं इसको मेनली। ये हमारा पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। अब अगला हम करेंगे assessment of tomato fruit firmne-, firm, firmness, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि फ्रूट का जो फर्मनेस होता है, ठीक है, जो उसकी सॉफ्टनेस होती है, फ्रूट की ही क्या, Tomato की ही क्या बात करें हम, किसी भी फ्रूट की अगर हम बात करते हैं तो उसको हम मेज़र करते हैं ड्यूरोमीटर से। ये है हमारा ड्यूरोमीटर, ठीक, ये हमारा ड्यूरोमीटर और ये है हमारा अपरेटस जिससे हम फ्रूट की फर्मनेस यूज़ करते हैं या नापते हैं, ठीक है। अब बोल रहा है कि ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग टाइप, ठीक, ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग टाइप हमें सबसे पहले तो यही पता करना है कि ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग होगा क्यों। इसमें क्या होगा, जो इनडिटर्मिनेट टाइप के होते हैं, ठीक है, जिनकी ग्रोथ कंट्रोल नहीं रहती है ना, जिस पे कहीं भी फ्रूट लग जाते हैं, ठीक है, टॉप पे, बॉटम पे, मिडिल पे, कहीं पे भी। तो यहाँ पे हमारे क्या होगा, यहाँ पे इसको हमें ट्रेन करना होगा और प्रून भी करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि हम उसे सपोर्ट दें। ये क्यों करेंगे हम इसको, for the support, support to plant, ठीक है, प्लांट को सपोर्ट करेंगे हम। और इस सपोर्ट को क्या बोलते हैं, इस सपोर्ट को ही हम बोलते हैं stacking. Very very important, stacking, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखेंगे इस पॉइंट को हम, या इस टर्म को, स्टैकिंग इज रिलेटेड टू, ठीक है, ये पूछ देगा स्टैकिंग इज रिलेटेड टू, ठीक है, तो हम लोग ये अपने हर उसमें डिस्कस कर ले रहे हैं, stacking is related to tomato, ठीक है। अब हमारा, हाँ ये भी है एक स्टैटिंग, जो स्टैकिंग जो है हमारा इनडिटर्मिनेट टाइप के लिए ही भी यूज़ होता है, ये भी ध्यान रखेंगे कि अगर मान लो स्टैकिंग तो टोमेटो पूछ दिया, पूछ देगा अगर डिटर्मिनेंट्स और इनडिटर्मिनेट्स में से किसी में यूज़ होता है तो ये हो जाएगा इनडिटर्मिनेट्स टाइप के लिए, ठीक है। अब डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ हैं जो हमारे किस किस, अ, सेल, किस किस, अ, जो है कि हमारे सिलेक्शन या फिर किस किस प्रोसेस से हमारी ये इंट्रोड्यूस हुई हैं, ठीक है। तो पहला वैरायटी है जो हमारी इंट्रोडक्शन मेथड से यूज़ हुई है, जो पहली वैरायटी है ये हमारी यूज़ हुई है इंट्रोडक्शन से। ये हमारा है जो है कि सिलेक्शन या फिर हम कह लें हाइब्रिडाइजेशन का जो मेथड होता है, ये हमारे इंट्रोडक्शन मेथड से यूज़ हुई है, जिनकी वैरायटी है रोमा, लेबोनीता, मार्बल, सायोरेक्स, best of all, money maker and tip top. ये सात जो है हमारी इंट्रोडक्शन टाइप से यूज़ की गई हैं या फिर ये हमारे उसके वैरायटी हैं इंट्रोडक्शन मेथड के, ठीक है। अगला हमारा है हाइब्रिड मेथड से। हाइब्रिड मेथड से जो यूज़ हुआ है तो ये हमारा है पूसा अर्ली ड्वार्फ, ठीक है। तो ये हमारा पूसा अर्ली ड्वार्फ ये है, ठीक है, ये पूसा अर्ली ड्वार्फ है। ये है Pusa Sheetal, Hisar Lalima, Hisar Lalit, Pusa red plum, Pusa Gaurav, sweet 72, Punjab Chhuhara and Pusa Uphaar, ठीक है। तो ध्यान इस बात का रखेंगे कि हमारा जो पंजाब छुहारा ये पियर शेप होता है, ठीक है, पंजाब छुहारा हमारा ये पियर शेप होता है, पियर शेप, ये ध्यान रखेंगे। और हमारा पूसा उपहार जो है ये प्रोसेसिंग के लिए यूज़ होता है, ठीक है। ये अर्क सौरभ एक ये भी वैरायटी ही है, ठीक है। अब हम अगले, अगले पॉइंट पे चलेंगे जो कि हमारा सिलेक्शन मेथड से यूज़ किया के, करके हम इसको डेवलप किए हैं सिलेक्शन मेथड से। तो ये हमारा हो जाएगा इम्प्रूव मेरठ, सोनाली, पंत बहार, अर्क विकास और अर्क सौरभ। एक पॉइंट यहाँ पे हम और देख लेंगे चलते चलते कि जो पूसा अर्ली ड्रॉफ वैरायटी है इसको हम जो है यूज़ किए हैं दो अलग अलग वैरायटी को क्रॉस करा के। ये है हमारा इम्प्रूव मेरठ और रेड क्लाउड वैरायटी। ये दोनों टोमेटो को हम मिला करके पूसा अर्ली ड्वार्फ वैरायटी को हम लोग प्रोड्यूस किए हैं। चलेंगे अपने अगले स्लाइड पे। ड्यूरेशन, ठीक है, ये बोल रहा है कि जो है कि ड्यूरेशन क्या क्या होती है ना, तो यहाँ पे हम करेंगे कि लगभग 110 से 115 110 से 115 दिन जो है कि ट्रांसप्लांटिंग के बाद हमारा जो प्लांट होगा वो मैच्योर होगा, ठीक है। तो हमारा जो नर्सरी में होता है, नर्सरी से जब ट्रांसप्लांट करते हैं, ट्रांसप्लांट करते हैं तो वो होता है लगभग 25 डेज़ के बाद, ठीक है, लगभग 25 डेज़ के बाद करते हैं। तो उसी के हिसाब से हम यहाँ पे देख लेंगे कि ट्रांसप्लांटिंग के बाद हम उसी के हिसाब से डेज़ को अपना कंसिडर कर लेंगे, ठीक है। सीड रेट क्या होती है, सीड रेट है हमारा कितना लगेगा, तो ये 400 से लेके 500 ग्राम प्रति हेक्टेयर के लिए, और हाइब्रिड सीड उससे कम लगेंगी। तो हाइब्रिड सीड ध्यान रखेंगे, हाइब्रिड सीड हमेशा कम लगती हैं क्योंकि ये इम्प्रूव वैरायटीज़ होती हैं, इम्प्रूव्ड वैरायटीज़, ठीक है। हमारा जो यील्ड होता है, यील्ड हमारा कितना है, यील्ड हमारा हाइब्रिड और वैरायटी, ये ध्यान रखेंगे। हमारी यील्ड जो है ये इतनी देंगी क्रॉप हमारी, हाइब्रिड की अलग और नॉर्मल अलग। सीड ट्रीटमेंट क्यों करेंगे, जैसे क्या होता है कि हमारी जो टोमेटो क्रॉप होती हैं, ठीक है, ये हमारी जैसे कि ब्लाइट से इन्फेक्टेड हो जाती हैं। तो ब्लाइट के जो स्पोर्स होते हैं, जैसे लेट ब्लाइट हो गया, ठीक है, अर्ली, ये अर्ली ब्लाइट हो गया, ये जो होते हैं ये हमारा सॉइल में, इनके जो स्पोर्स होते हैं ये हमारे सॉइल में होते हैं, ठीक है। या कभी-कभी ऐसा होता है कि ये हमारे सॉइल में कब से, मतलब बहुत महीनों तक भी ये स्पोर्स जो है सर्वाइव कर लेते हैं। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, हम क्या करेंगे कि सीड को लगाने से पहले, सीड को बोने से पहले उसको ट्रीट कर लेंगे, ठीक है, सीड को बोने से पहले ट्रीट कर लेंगे, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे कि सॉइल को भी ट्रीट कर लेते हैं, ठीक है, ताकि हमारा जो स्पोर्स है उसमें वो हमारे उसमें से ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो यही इसमें बोल रहा है कि सीड ट्रीटमेंट का असली पर्पस क्या है या मेन मकसद क्या है, ठीक है। सीड ट्रीटमेंट का मेन मकसद यही होता है कि उसमें से जो स्पोर्स है वो ख़त्म हो जाए, ठीक है, और हमारी नर्सरी या फिर हमारी क्रॉप को कोई हानि ना हो, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा सी treat the seed with Trichoderma viride four gram और सीडोमोनास फ्लोरेसेंस टेन ग्राम, ठीक है, या फिर कार्बाडेन, कार्बाडेन, कार्बेंडाजीन जो है दो ग्राम पर सीड्स, पर सीड्स के लिए, पर केजी सीड्स के लिए, ठीक है। और इसको क्या करेंगे हम, कार्बेंडाजीन में जब इसको यूज़ करेंगे तो सीड को जो है हम चौबीस घंटे भिगो के रखेंगे, ठीक है। चौबीस घंटे सोने से, सोइंग से पहले इसको हम क्या करेंगे, ट्रीट कर लेंगे, ठीक है। और हम क्या करेंगे कि sow in line ten centimetre apart in raised nursery. क्या बोल रहा है कि जहाँ नर्सरी हम लगाए हैं वहाँ से दस सेंटीमीटर दूर लगाएंगे, ठीक है। और हम इसको क्या करेंगे कि रेज्ड पे लगाएंगे, ठीक है। जैसे कि हमारा जब इसको सोइंग करते हैं, जब इसका हम, तो इसको हम क्या करते हैं, रिजेस पे लगाते हैं, ठीक है। रिजेस पे, मान लो ये हमारा रिजेस है, ठीक है, तो हम यहाँ यहाँ प्लांट लगाएंगे, ठीक है, बीच में नहीं लगाएंगे ताकि हम पानी दें, ये सब, ये नाली पानी ये सब के लिए यूज़ होगा, ठीक है। आगे चलेंगे। प्रिपरेशन क्या है? प्रिपरेशन का मतलब है कि फील्ड को प्रिपेयर करना, हम अपनी अपनी नर्सरी लगा रहे हैं या फिर हम अपनी ट्रांसप्लांटिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो यही बोल रहा है कि क्या क्या प्रोसेस कैसे कैसे अपनाना चाहिए, ठीक है। तो यही बोल रहा है कि सबसे पहले फर्म यार्ड मैनेज मैन्योर को ऐड कर लेंगे, ठीक है। फिर बोल रहा है कि रिज और फरो भी बना लेंगे यहाँ पे, जो कि मैंने पहले ही भी बता दिया था। और इनके बीच में जो डिस्टेंस होनी चाहिए वो सिक्सटी सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। फिर बोल रहा है कि टू के जी एजोस्पिरिलम स्पायरलम जो है कि यूज़ करना चाहिए पर हेक्टेयर के दर से, ठीक है। और फॉस्फोबैक्टीरिया, ठीक है, फॉस्फोबैक्टीरिया जब हम यूज़ करेंगे तो इसको हम यूज़ करेंगे एफ वाई एम के साथ, ठीक है, firm plus F Y M के साथ यूज़ करेंगे इसको, ठीक है। फिर क्या है कि बोल रहा है कि irrigate the furrows and transplant twenty five days old seedling on sides of ridges. यही बोल रहा है कि रिजेस पे हम इसको लगा देंगे twenty five, twenty five days जो ओल्ड सीडलिंग है, मतलब हम यहाँ पे नर्सरी से ले ला करके बात करेंगे, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि life irrigation to be given on third day of of planting irrigation. अब क्या बोल रहा है कि जब हम ट्रांसप्लांट कर लेंगे उसके थर्ड डे पे, ठीक है, ये फर्स्ट डे रहा हमारा, इसके थर्ड डे के बाद ये हमारी लाइफ सेविंग इरिगेशन हो जाएगी, लाइफ सेविंग इरिगेशन, ठीक है। तो हम आगे चलते हैं। क्या बोल रहा है, after establishment of seedling irrigate at weekly interval. बोल रहा है कि जब हमारे पौधे पकड़ लेंगे, पौधे जमना शुरू हो जाएंगे या जम लेंगे, जम जाएंगे, तो हम उसे वीकली इंटरवल पे या फिर हर हफ्ते उसको पानी देते रहेंगे। और बोल रहा क्या रहा है कि parachloro phenoxy acid phenoxy acetic acid P C P A spray करेंगे हम, फोलियर एप्लीकेशन होगा इसका, ठीक है। यहाँ पे जो स्प्रे होगा ये होगा फोलियर, फोलियर मतलब पत्तों पे जो देते हैं, ठीक है, फोलियर मतलब पत्तों पे जो हम पत्ता पे या फिर पत्तों पे जो एप्लीकेशन जो स्प्रे करते हैं, ठीक है, स्प्रे करते हैं, जो छिड़काव करते हैं, पत्तों पे जो छिड़काव करते हैं उसे फोलियर स्प्रे बोलेंगे। तो ये हमारे जो है फ्रूट सेटिंग और फ्लावर्स के लिए, फ्लावर सेटिंग में काम आता है। ये क्या है, पी सी पी ए, ठीक है।
अब अगला क्या है, nematode and bacterial wilt resistance कौन सी वैरायटी है। ये बोल रहा है कि निमेटोड और बैक्टीरियल विल्ट रेजिस्टेंस वैरायटी कौन सी है, तो ये है अर्क वरदान, ठीक है। अब अगला है बैक्टीरियल विल्ट रेजिस्टेंस वैरायटी कौन सी है, जो बैक्टीरियल विल्ट से है, जो दोनों से है वो है अर्क वरदान, ठीक है, जो दोनों से है वो है अर्क वरदान, ठीक है, वरदान। जो बैक्टीरियल विल्ट से केवल है वो है शक्ति, अर्क आलोक, सोनाली, अर्क आभा, ठीक है। ये हो गया हमारे बैक्टीरियल विल्ट रेजिस्टेंस। पंत बहार जो है ये हमारी विल्ट से है रेजिस्टेंस, एक सेकेंड, पंत बहार हमारी विल्ट से रेजिस्टेंस है। विल्ट हमारा दो कॉजल ऑर्गेनिज्म, दो फंजाई हो सकते हैं, हमारा फ्यूजेरियम और एक है वर्टिसिलियम, ठीक है, वर्टिसिलियम। तो ये दो हमारे इसके पॉजिटिव एजेंट होते हैं, जो कि जिस दोनों के लिए पंत बहार जो है रेजिस्टेंस है, ठीक है, पंत बहार। अब क्या है लीफ कर्ल रेजिस्टेंस वैरायटी। अब क्या है कि जो वायरस से रेजिस्टेंस है, ठीक है, लीफ, लीफ रेजिस्टेंस जो है हमारी जो वैरायटी है ये है हिसार गौरव, ठीक है, हिसार गौरव और हिसार अनमोल। हिसार गौरव और हिसार अनमोल जो है ये हमारी लीफ कर्ल वायरस और बैक्टी और हमारी जो है कि रेजिस्टेंस टू वायरस होंगी, ठीक है। अब ये क्या है, ये जो फिगर में है ना, ये हमारा जो है यही है निमेटोड, यही हमारे निमेटोड है, ठीक है। ये जड़ में क्या करते हैं, ऐसे फूले फूले संरचना बना देंगे जड़ में, ठीक है। एक सेकंड मैं इसको अच्छे से दिखाती हूँ। ये मान लीजिए हमारी नॉर्मल जड़ है, ठीक है, ये हमारी नॉर्मल जड़ें आ रही हैं, ठीक है, ये हमारी नॉर्मल जड़ें आती हैं, ठीक है। अब क्या होगा कि जब वे, वे, जब निमेटोड का अटैक होगा, निमेटोड का अटैक जब होगा तो ये निमेटोड क्या होगा, यहाँ पे गांठ बनाना शुरू कर देते हैं, ठीक है, यहाँ पे गांठ बना देंगे, यहाँ पे गांठ बना देंगे। अब यहाँ पे है तो ये अगर रूट का है तो इसको भी गांठ बना देंगे। तो ये क्या होगा कि अलग-अलग हर हर जगह जो है फूड जो है हमारा ट्रांसलोकेट नहीं हो पाएगा जड़ों में। तो ये जो हमारी ये फूली हुई संरचना बना देती है, तो ये होता है निमेटोड और रूट not nematode इसे बोलते हैं, ठीक है। इसे क्या बोलते हैं, रूट, रूट not nematode, ठीक है। तो ये हो गए हमारे रूट not nematode, ठीक है। आगे चलेंगे। अब बोल रहा है अगला पॉइंट कि इनडिटरमिनेट टाइप कौन कौन से हैं। तो ये जो वैरायटी है इसको ध्यान में रखेंगे हम। इनडिटरमिनेट टाइप है पूसा रूबी, अर्का सौरभ, पंत बहार, अर्क विकास, best of all, Pusa Divya. ये हमारी जो है कि छः वैरायटियाँ जो हो जाएंगी हमारी, ये इनडिटर्मिनेंट टाइप की हैं। और इनडिटर्मिनेंट्स क्या होता है ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। अब क्या है, ये बोल रहा है कि F one hybrid variety of tomato, जो एफ वन विधि से, एफ वन विधि से जो वैरायटी डेवलप की गई है वो है पूसा दिव्या, ठीक है। क्लस्टर ऑफ फ्लावर इसको ट्रस बोलते हैं, क्लस्टर ऑफ फ्लावर इसको ट्रस बोलते हैं। Genetic, genetically modified tomato are resistance to Alzheimer disease. Alzheimer disease क्या होता है? अल्जाइमर डिजीज़ जो होता है ये होता है हमारा भूलने वाली बीमारी। हमारी सेल्स जो है वो डिजेनरेट करने लगती हैं, ठीक है, और ये क्या करती हैं, भूलने वाली बीमारी होती है, अक्सर ओल्ड एज में ज़्यादा होती है। बोल रहा है I M P package for tomato. अब क्या बोल रहा है कि integrated pest management I I P M, ये है इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, ठीक है, I P M. अब क्या करेंगे हम इसमें, इसमें बोल रहा है कि अलग-अलग जो है कि हम ट्रीटमेंट यूज़ करके हम अपने पेस्ट से अपने फसल को बचा सकते हैं, ठीक है। तो ये होगा seed treatment with Pseudomonas fluorescens, ठीक है। क्या करेंगे कि 10 ग्राम पर केजी सीड को ट्रीट कर लेंगे, ठीक है, 10 ग्राम पर केजी सीड को ट्रीट कर लेंगे हम, ठीक है। फिर अगला क्या है, nursery application with Trichoderma viride और एंड सीडोमोनास फ्लोरेसेंस। क्या कह रहा है कि नर्सरी का एप्लीकेशन, नर्सरी में भी ये हम यूज़ कर लेंगे, ठीक है। और क्या बोल रहा है, application of neem cake at the rate two दो सौ पचास के जी पर हेक्टेयर। नीम केक को भी यूज़ करेंगे हम अपने जो है कि हमारी जो क्रॉप होंगी जो हम ट्रांसप्लांट कर देंगे उस फील्ड में नीम केक का एप्लीकेशन देंगे। बोल रहा है कि soil application of Pseudomonas fluorescens at the rate two point five K G per hectare. बोल रहा है कि सीडोमोनास को अपने खेत में भी यूज़ कर सकते हैं। बोल रहा है कि सीडलिंग जब हम ट्रांसप्लांटिंग करेंगे तो वहाँ पे हम प्लांट को जो है कि जो वायरस फ्री हैं, ठीक है, नॉर्मली जो देखेंगे कि ख़राब है उन्हें हम निकाल देंगे। फिर ये भी बोल रहा है कि rousing out the infected plant, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि ट्रांसप्लांटिंग के बाद फिर हम एक बारी खेत में जो है कि अपने इंस्पेक्शन इन्फेक्शन कर लेंगे कि 45 डेज़ के बाद कितना कोई अगर पौधा ख़राब है तो उसे निकाल के फेंक देंगे या रोगी है उसे निकाल के फेंक देंगे। और क्या करेंगे कि हम उसे वहाँ पे दूसरा, दूसरा प्लांट भी लगाएंगे, ठीक है। अब क्या है, grow marigold as a border crop. क्या है मैरीगोल्ड, क्या होती है मैरीगोल्ड जो है बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट की तरह हम इसको यूज़ करेंगे, ठीक है, ताकि जो हमारी कीड़े जो हैं, जो हमारे इंसेक्ट हैं, जो हमारे टोमेटो को अफेक्ट करते हैं, ठीक है, वो हमारे मैरीगोल्ड जो है मैरीगोल्ड के फ्लावर में, मैरीगोल्ड के प्लांट में ही ट्रैप हो जाएंगे और हमारी जो क्रॉप है वो सेफ रहेगी, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि setup of Helicoverpa हेलियोकॉर्पोरा और स्पोडोप्टेरा फेनोम फेरोमोन्स ट्रैप्स, ठीक है। ये बोल रहा है कि हेलियोकोर्पा और स्पोडोप्टेरा के लिए हम फेनोमो फेरोमोन्स ट्रैप लगाएंगे, ठीक है। अब बोल रहा है कि येलो स्टिकिंग ट्रैप भी करेंगे, यूज़ करेंगे। फिर बोल रहा है कि स्प्रेइंग नीम फॉर्मुलेशन, ठीक है, नीम कर्नल और, और नीम ऑयल के यूज़ करेंगे हम अपनी सी अपने प्लांट को बचाने के लिए। तो ये हो गया आईपीएम, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट। अब अगला क्या है? अगला है हमारा डैम्पिंग ऑफ। डैम्पिंग ऑफ, ठीक है, ये क्या है हमारी, ये नर्सरी की डिजीज़ है, ठीक है, नर्सरी की डिजीज़ है ये भी और ये दोनों, ये दोनों हमारी, ठीक है। यहाँ पे देखो ये सूख करके गिर रहा है, ठीक है, और यहाँ पे देखो ये पूरा टूट के गिर गया है, और इसी को बोलेंगे फूट रॉट। इसको क्या बोलते हैं हम? फूट रॉट, ठीक है। और एक होता है root rot, root rot. Root rot मतलब जो जड़ सड़ जाएगी, सड़ गल जाएगी, ठीक है। फूट मतलब यही है, देख ही रहे हैं सामने, ये है पूसा छुहारा, ये पूसा छुहारा एक वैरायटी है, ठीक है, जो पेयर शेप की होती है। पंजाब छुहारा, सॉरी पंजाब छुहारा, ठीक है, पंजाब छुहारा। अब हम बात करेंगे यहाँ पे डंपिंग ऑफ जो है हमारा पीथियम स्पीसीज कॉज करती है डैम्पिंग ऑफ को, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, डैम्पिंग ऑफ अगर कहीं हो रहा है किसी भी नर्सरी में, ठीक है, तो उसमें क्या करेंगे, सबसे पहले हम सोलराइजेशन करेंगे, सॉइल को धूप में, ठीक है, रखेंगे, धूप में एक्सपोज करेंगे ताकि उसमें जो स्पोर्स हैं वो ख़त्म हो जाएं, ठीक है। और सीड को हम जो है, सीड को बोने से पहले हम सीड को ट्रीट करेंगे, सीड को ट्रीट करेंगे केरेसन से, ठीक है, केरेसन से हम इसको सीड को ट्रीट करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम आगे चलते हैं। Tomato लीफ कर्ल वायरस क्या होगा, ये हमारा सबसे ज़्यादा होता है मौसम में, बारिश वाले मौसम में। कब होता है ये? बारिश वाले मौसम में, ठीक है। क्यों होता है? इस टाइम जो है कीड़े, कीड़े बहुत हो जाते हैं, कीड़े बहुत बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये कीड़े जो है कि इनको, इनके लिए इनको प्लांट को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएंगे हमारे leaf curl, tomato leaf curl virus के लिए, ठीक है। तो इसके लिए हमारी जो लीफ कर्ल के जो ट्रांसमिटिंग एजेंट है ये है बेमेसिया टेबिसी, टेबेसाई, ठीक है। बेमिसिया टेबेसाई जो है कि लीफ कर्ल वायरस की ट्रांसमिटिंग एजेंट है, ठीक है। बैक्टीरियल विल्ट हो जाएगा तो बैक्टीरियल विल्ट जो है हमारा ये होगा स्यूडोमोनास सोलल, सोलन, <clears throat> एक सेकेंड, विल्ट होता है ये होता है स्यूडोमोनास सोलेनेसेरम की वजह से, ठीक है। तो ये हो जाएंगे हमारे किसकी वजह से, स्यूडोमोनास, ठीक है। तो ये हो गया हमारे इसकी पॉजिटिव एजेंट, ठीक है। अब क्या करेंगे हमको इसको कंट्रोल करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए हम क्या करते हैं, नीम ऑयल केक को यूज़ करते हैं, ठीक है। प्लस क्या करते हैं हम लगभग फिफ्टी डिग्री सेल्सियस पे अपनी जो सॉइल होती है उसको एक्सपोज कर देते हैं, ठीक है। तो सॉइल को हम एसिड ट्रीट करते हैं, ठीक। और इससे क्या होगा, इन दोनों को के लिए हम इन दोनों को बचाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो रेजिस्टेंस वैरायटी का यूज़ करेंगे बोने के लिए। रेजिस्टेंस जो भी इससे वैरायटी है वो यूज़ करेंगे, रेजिस्टेंस वैरायटी को अपनाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला है बेरी। ये होता है बेरी, ये है फ्रूट टाइप। फ्रूट टाइप क्या होता है टोमेटो का, ये है बेरी, ये पूछता है। कैट फेसिंग ये एक डिसऑर्डर है, ध्यान रखेंगे। स्कैल्डिंग ब्लॉसम एंड ये भी एक डिसऑर्डर है, ध्यान रखेंगे। ये हमारा बेमिसिया टेमेसाई और वाइट फ्लाई जो कि हमारा हमारे लीफ कर्ल वायरस को ट्रांसमिट करती है, ये हमारी जो है लोअर लीफ पे रहती है, ठीक है। आगे इसकी फिगर और देखेंगे। ये है हमारा हेलियोकार्पा आर्मीजेरा, ठीक है, हेलियोकार्पा आर्मीजेरा, ठीक है। हेलियोकार्पा आर्मीजेरा क्या है, ये जो है क्या कर देता है, छेद कर देता है, ठीक है, छेद कर देगा फ्रूट में, ठीक। जैसे देखेगा कि फ्रूट जो है थोड़ा, जैसे ही फ्रूट मैच्योर होना शुरू होता है, ठीक है, वैसे ही इसका अटैक शुरू होता है। तो इसको ध्यान, इसको कंट्रोल करने का सबसे बेस्ट मेथड होगा हैंड पिकिंग, ठीक है। देखेंगे कि जिस छेद, जिस भी फल में छेद हो गया है, छेद, ठीक है, हैंड पिक करके फेंक देंगे उसे, ठीक है, हैंड पिकिंग कर लेंगे, ठीक है। या फिर हम क्या करेंगे, पॉइंट वन One percent D D T use करके डी डी टी का छिड़काव करेंगे, ठीक है। तो इसको हम ऐसे कंट्रोल कर लेंगे। नेक्स्ट स्लाइड पे चलेंगे। तो ये कुछ है हमारे टोमेटो प्रोसेस्ड प्रोडक्ट, ठीक है, जैसे हो गया पिकल, ठीक है, ये केचप, सॉस, ठीक है, सॉस हो गया ये, ठीक है। तो ये सब हमारे जो है इसके प्रोडक्ट्स हो गए, ठीक है। तो थैंक यू सो मच. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर एंड लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।